दोस्तों नमस्कार, मैं उत्कर्ष द्विवेदी और आइए बात करते हैं आर्थिक सर्वेक्षण 2020 जो कि कल अर्थात 31 जनवरी 2020 को पेश हुआ माननीय वित्त मंत्री द्वारा, और आज 1 फरवरी 2020 को बजट 2020-21 प्रस्तुत किया गया। तो जितने भी परीक्षा उपयोगी तथ्य हैं, जो भी एक वर्ष तक आप जितनी परीक्षा आप देंगे, सारे सवाल यहीं से आएँगे, इसलिए महत्वपूर्ण तथ्य हैं और सभी तथ्यों को हमने एक जगह सजो लिया है। तो आइए शुरू करते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण 2020 की यदि बात करें, आर्थिक सर्वेक्षण और बजट में आपको अंतर मालूम होगा। आर्थिक सर्वेक्षण क्या होता है? पिछले वर्ष का जितना कार्य हुआ है उसका लोक लेखा जोखा होता है, जितने भी वित्तीय कामकाज होते हैं उनके लेखे जोखे होते हैं। और जो बजट होता है आने वाले वर्ष अर्थात आने वाले वित्तीय वर्ष का कितना पैसा कहाँ सरकार खर्च करेगी, तो पूरा वित्तीय लेखा जोखा योजनाओं का, सरकार के क्रियाकलापों का पूरा विवरण जो है बजट में दिया जाता है। तो आर्थिक सर्वेक्षण 2020 जो कि कल पेश हुआ था 31 जनवरी 2020 को वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन द्वारा, उनके द्वारा प्रस्तुत ये दूसरा बजट था। मोदी 2.0 का यह दूसरा बजट है। <clears throat> इसको तैयार कौन करता है आर्थिक सर्वेक्षण को? तो तैयार इसको आर्थिक मामलों का जो विभाग है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, और किसके अंडर में? मुख्य आर्थिक सलाहकार जो कि वर्तमान में के सुब्रमण्यम है, इनके अंतर्गत यह तैयार किया जाता है। और इसको प्रस्तुत कौन करता है? वित्त मंत्री आर्थिक सर्वेक्षण को। इसकी थीम क्या थी? आर्थिक सर्वेक्षण की थीम हर बार रखी जाती है। इस बार की जो थीम थी दोस्तों वो थी वेल्थ क्रिएशन, धन सृजन या धन बनाना। ये पूछेगा, जरूर पूछेगा। तो इसकी थीम जो थी, जो थी धन बनाना, धन सृजन। रंग इस बार का जो प्रत्येक बार आप देखते हैं, जो पिछली बार जो रंग था पिछले बजट में वो नीला रंग था, ब्लू कलर था। इस बार लेवेंडर कलर है, जिसको मोतिया रंग भी कहा जाता है। जो आपके सौ रुपए की नोट है उसका कलर है एक प्रकार से, ठीक है ना। तो जीडीपी जहाँ तक ग्रोथ की बात है तो 2019-20 में पांच प्रतिशत का और 2020-21 में 6 से 6.5 प्रतिशत का अनुमान है। पांच प्रतिशत का अनुमान मैं इसलिए कह रहा हूं 2019-20 में क्योंकि अभी केवल तीन क्वार्टर्स का आया हुआ है, चौथे क्वार्टर का आने वाला बाकी है। लेकिन ये लगभग बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा क्योंकि तीन क्वार्टर जो पिछला रहा उसमें काफ़ी कम रहा ग्रोथ, तो चौथे क्वार्टर में अगर थोड़ा बहुत बढ़ भी जाता है तो बहुत अंतर नहीं आएगा, ये लगभग इतना ही रहेगा। तो 10 वर्ष में सबसे कम इस वर्ष जो आर्थिक ग्रोथ रेट रही है अर्थात जीडीपी ग्रोथ रेट रही है वो रही है। 2020-21 में इसके बढ़ने का अनुमान है कितना है? 6 से 6.5 प्रतिशत। ये बढ़ेगी कैसे, ये बजट में बताया गया है, बजट में जब हम बताएँगे तब। अच्छा, 2018-19 में कितनी थी ये भी जानना जरूरी है आपके लिए, कभी-कभी तीन वर्षों का पूछ देता है परीक्षा में, तो 6.8 प्रतिशत थी।
धन सृजन व पाँच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने हेतु क्या-क्या उपाय किए जाएँ, यह बताया गया है इसमें। तो क्या-क्या, बाजार के अदृश्य सहयोग को मजबूत करना, इसे भरोसे का सहारा देना, भरोसे का सहारा कौन देगी? सरकार। तो ये सब कार्य सरकार करेगी, लेकिन क्या करना है ये बात बताई गई। व्यापार व निवेश अनुकूल नीतियां बनाना और सबको समान अवसर देना कारोबार का। ऐसा नहीं है, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ जो अभी जो है इस समय पूंजीपति वर्ग है, अंबानी है और टाटा जी हैं, तो सबको पहले बुला लो और जो छोटे मोटे कारोबारी हैं नहीं, सबको समान अवसर देना। तो यह अवसर उपलब्ध कराना भी सरकार की जिम्मेदारी, जिससे आर्थिक असमानता भी इससे दूर होगी। विश्व बैंक के अनुसार नई कम और प्रतिस्पर्धा भी पैदा होगी। जब प्रतिस्पर्धा रहेगी बाजार में तो ज्यादा पूंजी क्रिएट होगी और भारत की अर्थव्यवस्था मजबूत होगी। विश्व बैंक के अनुसार नई कंपनियों के गठन के मामले में भारत विश्व में तीसरे स्थान पे, तो महत्वपूर्ण है। विश्व बैंक का यहाँ पे आंकड़ा बताया है वित्त मंत्री ने, उनके अनुसार नई कंपनियों के गठन के मामले में भारत विश्व में तीसरे स्थान पर है। इसमें और बताया गया है कि वर्ष 2014 में जहाँ केवल सत्तर हजार का नई कंपनियाँ बनी थीं, वहीं वर्ष 2018 में एक दशमलव चौबीस लाख नई कंपनियों का की स्थापना की गई है। तो इस तरह से देखा जाए तो 80% वृद्धि हुई है 14 से 18 की तुलना में। और यह वृद्धि जो हुई है सबसे ज्यादा सेवा क्षेत्र में हुई है, सेवा क्षेत्र में ज्यादा कंपनियाँ आई हैं। और यहाँ पर मैंने बड़े का निशान तीन बार लगाया है, इसका मतलब बहुत ज्यादा अंतर है विनिर्माण क्षेत्र में जो नई कंपनियाँ आई और सेवा क्षेत्र में। यही अंतर विनिर्माण क्षेत्र की कंपनियों और अवसंरचना व कृषि के क्षेत्र में नई कंपनियों के जो गठन है उसमें हुआ है। तो सेवा क्षेत्र में सबसे ज्यादा कंपनियाँ, फिर विनिर्माण और फिर अवसंरचना व कृषि में। विश्व निर्यात में भारत की हिस्सेदारी कितनी है? तो 2025, सॉरी, विश्व निर्यात में भारत की हिस्सेदारी के बारे में अनुमान लगाया गया है कि 2025 में ये 3.5% होगी, 2030 में ये बढ़कर के 6% हो जाएगी। तो इस तरह से भारत का बहुत बड़ा हिस्सा निर्यात में रहेगा विश्व में। 2025 तक देश में अच्छे वेतन वाली 4 करोड़ नौकरियाँ और 2030 तक जो अच्छे वेतन वाली नौकरियाँ हैं वो 8 करोड़ सृजित हो जाएँगी, ऐसा बजट में कहा गया। तो बहुत महत्वपूर्ण है, रोजगार से जुड़ा मुद्दा है। विदेशी मुद्रा भंडार की बात करें तो 10 जनवरी 2020 तक चार सौ इकसठ दशमलव दो बिलियन डॉलर विदेशी मुद्रा भंडार भारत का रहा है। तो अक्सर पूछता है विदेशी मुद्रा भंडार के बारे में। चालू खाता घाटा दोस्तों, इसके बारे में बताया गया है कि 2018-19 में जीडीपी का 2.1% था जो चालू खाता घाटा था, जो कि काफी इसमें सुधार हुआ है। अब 2019-20 में जीडीपी का 1.5% मात्र रह गया है।
जो निर्यात आयात के जो सवाल आते हैं उसके लिए शीर्ष निर्यात गंतव्य कहाँ कहाँ निर्यात ज़्यादा हुआ है भारत का, तो यूएसए में सबसे ज़्यादा हुआ है, फिर यूएई में, फिर चीन में और चौथे नंबर पे हांगकांग। शीर्ष आयात कहाँ से आया है, तो सबसे ज़्यादा चाइना से हमारे यहाँ व्यापार हुआ है, और फिर यूएसए, फिर यूएई और सऊदी अरब। शीर्ष पाँच व्यापारिक साझेदार भारत के कौन से हैं, सबसे ज़्यादा कहाँ से व्यापार होता है भारत का, तो यूएसए में सबसे ज़्यादा, फिर चाइना, फिर यूएई, फिर सऊदी अरब, फिर हांगकांग। अर्थात आयात निर्यात को अगर जोड़ दिया जाए तो इसका मतलब यह होता है। शीर्ष आयात जो मद है सबसे ज़्यादा क्या भारत में खरीदा गया है, इसका सीधा मतलब है तो कच्चा तेल या क्रूड ऑयल या कच्चा पेट्रोलियम, दूसरे स्थान पे सोना, तीसरे स्थान पे पेट्रोलियम उत्पाद, चौथे स्थान पे कोयला और पांचवें स्थान पे कोक एवं ब्रिकेट्स जो आते हैं। शीर्ष निर्यात क्या हुआ है भारत से, अर्थात भारत ने क्या बेचा है, तो पेट्रोलियम उत्पाद पहले स्थान पे, दूसरे स्थान पे बहुमूल्य पत्थर, तीसरे स्थान पे औषधियों के नुस्खे। इसके साथ नोट करने वाली बात है कि मर्चेंडाइज आयातों की बात करें तो मर्चेंडाइज आयातों में जो मर्चेंडाइज आयात होते हैं उनमें कमी हुई है और नॉन पीओएल निर्यात में वृद्धि हुई है। बजट की अब बात कर लेते हैं। ये आर्थिक सर्वेक्षण था। बजट की मुख्य बातें 2020-21 की 1 फरवरी 2020 अर्थात आज प्रस्तुत हुआ वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन द्वारा। इसमें इनके द्वारा यह बात कही है कि भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। दरअसल दोस्तों कुछ समय पहले एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन, महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने दिसंबर में उसने एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें उसने बताया था कि भारत फिर से इंग्लैंड और फ्रांस को पछाड़कर पाँचवें नंबर की अर्थव्यवस्था बन गई है। तो भारत ने भी उसी आधार पे यह अपनी बात रखी भारत सरकार ने, तो पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो गई है। बजट की पृष्ठभूमि दो बातों पर है, दो बातों पर बनाई गई है, यह बजट बनाया गया है, किसमें, प्रौद्योगिकी उन्नयन और दूसरा 15 से पैंसठ जो वर्ष के आयु वाले हैं भारत में ज़्यादा है, अर्थात यहाँ पर यह एक सुविधा है, यह भारत के लिए एक प्लस पॉइंट है। ये दोनों पृष्ठभूमि है, ये दोनों आधार है बजट निर्माण का बताया गया और तीन थीमों के बारे में बताया गया है। वो तीन थीमें क्या है, महत्वाकांक्षी भारत, सबके लिए आर्थिक विकास और सामाजिक संरक्षण, तीन चीजें। ये तीन थीमों पर उन्होंने बजट को बताया है अपने। <clears throat> चर्चा के पूर्व एक कविता वो कहती हैं, कश्मीरी भाषा में यह कविता है, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है और किसने लिखा था यह भी पूछा जा सकता है, तो पंडित दीनानाथ कौल ने। इसमें ये कविता है, इसका अर्थ जो है हिंदी में, प्रत्येक कार्य जो हम करते हैं, सभी करते हैं, वह इस सुंदर वतन के लिए है।
ट्रिपल पी मॉडल पर एक किसान रेल चलाए जाने की बात कही गई है इस बजट में। उन राज्यों की सहायता जो एक जिला एक उत्पाद योजना पर फोकस, जैसे उत्तर प्रदेश की ये योजना है एक जिला एक उत्पाद योजना, तो ऐसे उन सभी राज्यों को मदद करने की, सहायता देने की बात कही गई है जो एक जिला एक, एक उत्पाद योजना चलाएँगे, इस पर कार्य करेंगे। टीबी के उन्मूलन के लिए लक्ष्य को पूर्ण करने के लिए जो 2025 रखा गया है, इसके लिए टीबी हारेगा देश जीतेगा अभियान चलाया गया है। तो ये याद रखिएगा, टीबी हारेगा देश जीतेगा। स्वास्थ्य क्षेत्र में उनहत्तर हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है खर्च करने का इस वर्ष, जिसमें प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में चौसठ सौ करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। 2020-21 के लिए स्वच्छ भारत मिशन हेतु 12,300 करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे, तो महत्वपूर्ण है। जल जीवन मिशन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, अति महत्वपूर्ण, तीन दशमलव साठ लाख करोड़ रुपए भारत सरकार ने बजट तय किया है इसके लिए। स्टडी इन इंडिया के तहत जो उच्च शिक्षा में भारत के जो उच्च शिक्षा संस्थान उसमें शिक्षा देने के लिए लोगों, जो विदेशी छात्र हैं उनको आकर्षित करने के लिए स्टडी इन इंडिया कार्यक्रम का शुरुआत की बात की गई थी पिछले बजट में। अब इसके तहत एशियाई व अफ्रीकी देशों में पूछा जा, जा सकता है एग्जाम में आपके, इसमें देख देगा अमेरिकी तो वो गलत हो जाएगा। तो एशियाई और अफ्रीकी देशों में इंडसेट आयोजन का प्रस्ताव, इंडसेट एक आयोजन है, उसका आयोजन करने का प्रस्ताव रखा गया है। तो यह नाम महत्वपूर्ण है, इंडसेट। 2020-21 में शिक्षा क्षेत्र में निन्यानवे हजार तीन सौ करोड़ रुपए और कौशल विकास के लिए 3000 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। <clears throat> मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है, सिंधु लिपि, इसमें ऐलान किया गया है कि सिंधु लिपि को पढ़ लिया गया है। अब इसमें और क्या गूढ़ बातें हैं उस पर मैं बाद में अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो एक बहुत बड़ा यह भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि सिंधु लिपि खो, हड़प्पाई लिपि जो है, चित्राक्षर लिपि, उसको पढ़ लिया गया है, समझ लिया गया है, किस स्तर तक पढ़ लिया गया है ये देखना आवश्यक है। पांच नए स्मार्ट शहरों को विकसित करने का प्रस्ताव है इस बजट में। ये कहा गया है कि पांच नए स्मार्ट शहर, जो 100 स्मार्ट शहर थे उनका क्या है अभी ये तो नहीं मालूम है, लेकिन पांच और इसमें जोड़ दिए गए हैं, पांच नए स्मार्ट शहरों को विकसित करने का प्रस्ताव है। उच्चतर निर्यात ऋण वितरण हासिल करने के लिए एक नई स्कीम निर्वीक का शुभारंभ हुआ है। तो निर्वीक बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, देखिएगा परीक्षा में पूछा जाएगा। तो इसको क्यों प्रारंभ किया गया? उच्चतर निर्यात ऋण वितरण हासिल करने के लिए। पांच पुरातत्व स्थलों का विकास करने की बात की गई। ये पांच पुरातत्व स्थल कौन कौन से हैं? राखीगढ़ी जो कि हरियाणा में है, हस्तिनापुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, शिव सागर जो कि असम में है, धौलावीरा जो कि गुजरात में है और आदिचन नल्लूर यह तमिलनाडु में है। तो इन पांचों का नाम याद रखना है आपको। रांची में एक जनजाति संग्रहालय जो जिसका जो, जो जिक्र किया था जनवरी 2020 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, तो उसके विकास के लिए सरकार जो है सहायता देगी, ऐसी बात की गई है। लोथल जो कि गुजरात में स्थित है, जो कि हड़प्पा कालीन एक गोदी बाड़ा था, बंदरगाह था, वहां पे पोत संग्रहालय की स्थापना की बात कही गई है। जी ट्वेंटी, देखिए लोथल, यह पोत संग्रहालय कहाँ, लोथल में। जी ट्वेंटी के आयोजन जो कि 2020 में होगा, 22 में भारत में होगा, इसके हेतु 100 करोड़ रुपए के बजट की बात की गई है। विनिर्माण क्षेत्र में कारपोरेट टैक्स जो निगम कर है बहुत सरल कर दिया गया है। नई कंपनियों हेतु ये 15% और मौजूदा कंपनियों हेतु 22% केवल कर दिया गया है। ठीक है, तो बहुत घटा दिया गया है। विवाद से विश्वास योजना की शुरुआत की गई है। क्या? विवाद से विश्वास, ये क्यों? प्रत्यक्ष करों की जो मुकदमेबाजी है उसको कम करने के लिए विवाद से विश्वास। ठीक इसी तरह के एक योजना की शुरुआत हुई थी, सबका विश्वास योजना। ये अप्रत्यक्ष करों से संबंधित विवाद या मुकदमेबाजी को कम करने के लिए की गई थी पिछले बजट में, इसमें काफी सफलता मिली। उसी को ध्यान में रखते हुए इस बार प्रत्यक्ष करों के लिए मुकदमेबाजी कम करने के लिए विवाद से विश्वास योजना शुरू की गई, शुरू किए जाने की घोषणा है। 2006 से 2016 के मध्य कितने लोगों को गरीबी से बाहर निकाला गया है? बहुत महत्वपूर्ण है, 271 मिलियन या 27.1 करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाल लिया गया है। कुसुम योजना के तहत ये किसानों को पंप सेट देने के लिए, किसानों का जो कृषि का आधुनिकीकरण है उसके लिए एक बहुत बड़ी महत्वाकांक्षी योजना है इस मोदी गवर्नमेंट की। तो 20 लाख पंप सेट दिए जाने का इसमें लक्ष्य रखा गया है। एक और महिलाओं के लिए स्वयं सहायता समूह है, उसके द्वारा महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए धन्य लक्ष्मी योजना के नामक एक नए योजना की शुरुआत की जाएगी। एक इन्होंने एक कालिदास रचित रघुवंश के सर्ग वन का दोहा 18 भी पढ़ा था बीच में, तो वो दोहा मैं पढ़ देता हूँ। सूर्य जल की नन्ही बूंदों से वाष्प लेता है, यही राजा भी करता है, बदले में ये प्रचुर मात्रा में लौटाते हैं, वे लोगों के कल्याण के लिए ही संग्रह करते हैं। तो यह पूछा जा सकता है कि यह उद्धरण कहाँ से लिया गया है, तो ये कालिदास रचित रघुवंश के सर्गवन दोहा 18 से ये चीज ली गई है। इसका जिक्र निर्मला सीतारमण जी ने किया है। अब जो कर, जो टैक्स है, इनकम टैक्स, उसकी स्लैब में बदलाव हुए हैं। क्या बदलाव हुए हैं? देखिए, जीरो से लेकर जीरो पॉइंट जीरो से लेकर टू पॉइंट फाइव लाख तक जो है छूट। बजट की बहुत आकर्षक बात यह रही कि एक नया टैक्स स्लैब इस बार जारी किया गया है बिल्कुल परिवर्तित रूप में। तो और इसमें यह बात रखी गई कि अगर आप छूट लेना चाहते हैं, आप मतलब आपकी मर्जी है कि आपको जिससे ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, जो पुराना वाला स्लैब था जो कि पाँच लाख से शुरू होता था, पाँच लाख तक आपको ज़ीरो परसेंट टैक्स लगता था, वो वाला आप अपनाना चाहते हो या फिर ये वाला अपनाना चाहते हो। अब आपको अपने सीए से पूछना पड़ेगा, चार्टेड अकाउंटेंट के पास जाइए, आपके लिए आपकी तनख्वाह के अनुसार से, आपकी आय के अनुसार से कौन सा टैक्स स्लैब आपके लिए बढ़िया रहेगा। हालाँकि यदि आपकी परीक्षा में पूछा जाए तो कितने परसेंट तक, मतलब कितने लाख तक के कर में बिल्कुल छूट है, तो पाँच लाख तक में आपको अगर आप पुराना स्लैब चुनते हैं तो ज़ीरो परसेंट आपको टैक्स उसके लिए देना पड़ेगा, वो छूट आपकी बरकरार रहेगी। उससे ऊपर की अगर आपकी आय है तो ही आपको टैक्स स्लैब में चुनने में थोड़ी सी सावधानी बरतनी होगी। अब इसमें महत्वपूर्ण योजनाओं को आवंटन दिया गया है, कितना कितना आवंटन किया गया है, तो महत्वपूर्ण है कि मनरेगा के लिए कितना आवंटित किया गया है, इकसठ हजार पाँच सौ करोड़, ठीक है, ये इकसठ हजार पाँच सौ करोड़, पिछली बार इकहत्तर हजार दो करोड़ खर्च हुए थे, इस बार जो है इकसठ हजार पाँच सौ करोड़ की बात की गई है। हालाँकि साठ हजार करोड़ के बजट की बात की गई थी पिछली बार, लेकिन खर्च हुआ इकहत्तर हजार दो करोड़। अब की बार जो है इकसठ हजार पाँच सौ करोड़ खर्च करने की बात इस योजना में की गई है। जो आपकी सबसे बड़ी मद खर्च की आ रही है पचहत्तर हजार करोड़, ये प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान योजना के तहत पचहत्तर हजार करोड़ रुपए सरकार द्वारा खर्च की जाएंगी। पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे मनरेगा। तो ये थी जो है आर्थिक सर्वेक्षण और बजट की वो खास बातें जो परीक्षाओं के लिए आपके महत्वपूर्ण रहेंगी। लगभग सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को हमने इसमें सम्मिलित किया हुआ है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।